पूरा खास पैनल इस वक्त मौझूद है और हम चर्चा कर रहे हर्यारा और महाराश्ट्रा के विदान सभा चिनाओं के बाद में एकजिट पॉल जो आये हैं उसको लेकर के पोल साफ पोल क्या खहता है आर्णाइन टीवी का अनवान क्या है जाहिर पर दोनों ही राज्जिवों के आज मतदाताओं ने अपने अपने तरीके से अपने अपने मतन का इस्थमाल कर लिया है जो प्रत्याशी है उनकी खिसमत का फैसला एवियम में एक उंगली पर स्याही लगा करके बटन दमा करके कैद कर दिया है मगर इस वक्त आर नाइन टीवी पर इस वक्त सबसे बड़ा एक्जिट पोल और पोल आफ पोल आप देख रहे हैं कि क्या कहता है प्रत्याशियों का नजरिया उन हिसाब से जो हिसाब है मतदाताओं का मतदाताओं ने क्या कुछ का आर नाइन टीवी के सम्मादा था अलग अलग जगों पर जा करके उनका मेजाज उनका नबस परकने की जो कोशिश की हम उनको दिखा रहे हैं और इस वक्त हम रुख करेंगे अपने स्योगी की तरफ जो कि हमारे साथ में इस वक्त जुड़ेंगे कुछी पलों में कुल देंगे जियां अब की बार किस की सरकार माराश्टा में किस की बनेगी सरकार और हायाना में किस की बन रही है सरकार इस वक्त मदताओ ने अपने तरीके से अपने मत का परयोग करकर किसमत का फासला तो बंद कर दिया मगर हम अब अब आपको जो आकड़े दिखाने जा रहे हैं वो आकड़े देख करके आप चुनाओं के नतीजे आने से पहले ही आप उन नतीजों को एक खाका के तौर पर समच सकते हैं सीधे रुख करेंगे अपने सयोगी की तरफ जो के हमारे साथ इस वक्त है कुल्दी पठानिया इस वक्त है जुड़ चुके हैं और आपको बताएंगे ग्राफिक्स के जरीए समझाएंगे एक एक सीट को लेकर के भी और माराश्टा और हर्याना के विदानसबा चुनाओं में क्या कह रहा है रुजान सबसे पहले हम बात करेंगे हर्याना विदानसबा के जहां पर मद्दाताओं के जरीए उनका फर्ज निभाने के बाद में क्या आकड़े कहते हैं आर्लाइन के पोल्स अफ पोल में कुल्दी जे शुगरिया जबार एक एक करके आपको बताते है दरसल मुक्तलिफ चैनल्स के डेटा क्या कहते हैं हमारा पोल्स ओफ दपोल्स क्या कहता है सब कुछ आपको बताते हैं दीरे दीरे करके लेकिन सबसे पहले बता दें दर्शकों को कि आज हर्याना और महरास्ट का ये समर्ज जो है समाप्त हो चुका है 90 सीटों पर हर्याना म मद्दान हो चुका है और 288 सीटों पर महरास्ट में मद्दान मुकमल हो चुका है अब हर्याना का मिजास क्या कहता है एकजिट पोल के द्वारा हम आपको बताते हैं कि दरसल टाइम स्लों की अगर बात की जाए 71 सीटों पर बीजेपी 75 प्लस का नारा था बीजेपी का 71 सीटे दिखाई जा रही है 11 सीटे कॉंग्रेस को मिल सकती है एक बार फिरसन उकसान हो रहा है कॉंग्रेस को 15 से 16 सीटे 2014 में अब 11 सीटों तक सिमट सकती है इस टाइमस नाओ के डेटा के मुताबिक इसके अलावा सी वोटर्स आर भारत क्या कहता है 58 सीटे भारतिये जरता प पी नीलसन भी दे रहा है 11 सीटे कॉंग्रेस को मिल सकती है वही जो टाइमस नाओ और इसके अलावा आपको बता दें दूसरे कुछ मुक्तलिफ चैनल भी इस डाटे पर सटीक अपनी जो प्रमानिता है वो दिखानी की कोशिश कर रहे है 9 सीटे अन्यों को मिल सकती है इसके सीट दूसरे चैनल के मुताबिक यानि की 11 सीटे जो दे रही थी 10 सीटों पर सिमट सकती है कॉंग्रेस और अन्यों यानि की जे जे पी आइनल्डी पांच सीटों पर सिमट सकती है निर्दलिय भी इसमें शामिल है इसके अलावा टीवी नाइन भारत वर्ष की बात की जाए तो 69 सीटें ये दे रही है भारती जनता पार्टी को 11 सीटों पर कॉंग्रेस सिमट सकती है 10 सीटों पर जे जे पी आइनल्डी और बाकी निर्दलिय भी इसमें सिमट कर रह सकते है आर नाइन एक्स्क्लूजिव की पोल की अगर बात की जाए तो इन सब का एवरेच अगर न रही है जो भारती जनता पार्टी के खाते में जा सकती है 13 सीटें कॉंग्रेस को जा सकती है 9 सीटें जो है वो निर्दलिय जे जे पी और आइनल्डी को जा सकती है हला कि हम आपको बता दे कि हमने जमीनी यहाँ पर मौाइना भी किया पहले जिस तरीके से परदान मंतरी नरेंद्र मुदी की रैलियों की शुरुआत नहीं हुई थी अमित शाह की रैलियों की शुरुआत नहीं हुई थी तब हमने जब मौाइना किया तो लोगों का ये भी को नगर परिशद में शामल करना था लेकिन गाओंबालों को ये कहना था कि हम वोट उसे करेंगे जो नगर परिशद में शामल होने से यारी की, जो उनका गाओं है, ग्राम पंचल्षएट की सुनी जाएगी उसी को वोट दिया जाएगा तो पहले ये मुद्दे हावी थे लेकिन धीरे धीरे रास्वाद की भावना और जो बारा कोट स्ट्राइक से लेकर तमाम मुक्तलिफ जो बाते की गई भारतिय जनता पार्टी के द्वारा की भारत बीजेपी के हाथों में महफूज है उसने एक बार फिर से अपना जी तो कुलधीप ने जिस तरीके से एक एक फिगर आउट किया और दिखाया कि किस ताउर पर हरियाना विधानसबा चुनाओ के अंदर तमाम पार्टियां इस वक्त मौजुदा इस्तिती उनकी क्या है कहां पर बीजेपी खड़ी हुई है कहां पर कॉंग्रिस पार्टी ख खा रहा है और उसमें पोल साफ पोल में जो एक आवरज डिकला 68 68 सीटे हर्याना के अंदर बहुमत से काफी आगे भारतिये जनरता पार्टी को मिलती हुई देख रही है जबकि कॉंग्रिस पार्टी 13 सीटों पर सिमटती हुई नजर आ रही है सबसे पहली प्रत करिया मैं अरुंतर पार्टी जी आपसे के कॉंग्रिस पार्टी उम्मीद लगा करके ये बैठी हुई थी कि इस बार कुछ बैतर हो जाएगा बीते दिनों में बीते महीनों में बीते वर्षों में जो चुनाव हुए उसके बाद में ऐसा माना जा रहा था या कॉंग्रिस पार्टी क के दिन सही साबित हुए तो सबसे बड़ी वजह आप क्या मानेंगे देखिए कहीं न कहीं जनता जो भी हमें वोट किया है जनता जनारदन है वो किसी को भी चुन सकती है उसका अधिकार है और हम जनता के किये हुए तो हम पहले उसका इंतजार करें मगर अगर यही आकड़े यही रुजहान अगर नतीजों में कनवर्ट हो जाते तो पिछले चुनाव के मकाबले भी दो से तीन सीटें आपकी कम आने जा रही है क्या माना जाए कि कॉंग्रेस पार्टी पूरे तोर पर डिस्ट्रॉय हो चुकी है हर्याना के अंदर नी नी देखिए वही बात मैं आपको बोलना चाहूँ कॉंग्रेस पार्टी देखिए जनता जो है वो अस्थानी मुद्दों से हट करके केंदर के मुद्दों पर आ रही है राश्ट के मुद्दों पर आ रही है तो जनता को रोजी नोटी नहीं चाहिए उसको राश्ट चाहिए कहीं न कहीं हम तो जंता की बात कर रहे हम उसको नार नलकूप और रोड की बात करते हैं हम उसके रोजी रोटी की बात करते हैं रोजगार की बात करते हैं और जंता राश्ट प्यारी यह बात तो तब साबित होती जब जनता की बात आप कर रहे होते और जनता उसको एकसेट कर रहे होती कि हमारी ये बात करते हुए नजर आ रहे शिवम त्यागे जीब 75 पार का जो नारा दिया उसके आसपास आपके पार्टी पहुंच रही है खुशी अंदर से तो होगी आप देखिए अगर वोट मांगेंगे तो किस बेसेस पे मांगेंगे जब मंतरी ने कहा दिया तो सभावी किसे माता है 75 पार मतलब आप 75 पार आपका मंतरी कहा तो इस देश के सौ न्यूस चैनल्स है आप उनको नहीं मान रहे सौस से जादा न्यूस चैनल्स ने सर्वे किया है उनको नहीं मान रहे उसमें हजारों लोगों की स्ट्रेंथ लगी होगी उनकों नहीं मान रहे उसमें एक एमिश्रा जी जैसे एनलिस्ट भी हैं जोनों ने बैटके अपनी ऑब्जरीशन देखा घूमा किया आप किसी को नहीं मान रहें लेकिन ये तो गलत है न ये जो दो तार जूड रहे है न कि आपके मंत्री ने कहा कोई भी बटन दबाईएगा भाजपा को भोट जाएगा आप काते हैं आप मैं स्वागत करता हूँ आपके बात का 5 साल और लगाता है आप एसे EVM पे ठीक रा फोड़ते रहे है और जन्ता के विवेक को गाली देते रहे है यकीन मानिया आप लोग सवाज जैसे इलेक्शन में डबल डिजिट पहुचना भारी हो जाएगे क्योंकि जन्ता के मैंडट को आप एक्सेप्ट ही नहीं करते अपनी गर्तियां मान दें है यह 24 तारी को ते होगा है 24 तारी को ते होगा है मगर इसके पीछे की वज़े क्या रही उसको भी आपको देखना होगा मगर आप लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं सर यह एक बड़ा फैक्ट है और ऐसे भी धर्मीर चौधरी जी खाता खुलेगा जबबर भाई यह जो बड़ बोले बीजेपी के भाई हमारे बैठे हैं शुभूम जी और आप भी इनको धोक लगा रहे हो चैनल के माध्यम से अरे सर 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 तारी का क्यों प्यार कर रहे हो यह जनता जराफ्टन है आपने एक बार भी डिपेट में चलाया कि वो मंतरी कह रहा है जो लोग तंत्र को खतम करना चाहता है कि जो है आप कहीं भी बलड़ डालिया आएग बीजेपी के पास मैं यह कौनसा कनक्शन है यह कौन से लोग तमत्र को चिता करना चाते हैं बीजेपी के लोग और आप कह रहे हो कि इनके 75 पार चले गए तो यह जो जो गटबंदन है मीडिया का और बीजेपी के लोगों का जिस मेडिया का गड़तर होगा होगा आराइंग टीवी एक एक नैशनल लिस्टाफ चैनल है आप ऐसे अनर्गल आरूप प्लीस अनर्गल आरूप मधना आए आप लोग भासते हैं तो आप मीडिया के उपर क्यों आरूप लगताने लेगते हो सर यह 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 मैं आपकी मिश्क्लामा सकता हूँ खिक ख्श है किसी सकत शबडों का इस्तबाल ने करना यह यह कौता है दार्मीर जी धरमीर जी धरमीर जी धरमीर जी धरमीर की तरफी चन्ता उतादागी पूरा मीडिया पूरा देल पत्रकार पूरी जनता पूरा इवियन सब पर एका हुआ है तो प्रेंजी से कहते हैं ग्राली तो करते हैं कम से कम धर्मवेर जी आपकी मुश्किल थंडे धिमाग से सुनिये समझे और बोले भाई भाई भाउजन समाज पार्टी आप भाउजन समाज पार्टी का इतिहास पढ़ लिजिए हमारी लडाई इस देश में सत्ता परिवर्तन के साथ साथ विवस्ता परिवर्तन की है और यह लडाई जारी रहेगी खाता भी खुरेगा सब्सक्राइब के बगर पहुज़न समाज के कोई पार्टी सरकार नहीं बना सकी एक मिश्राजी कितना अदम है इनकी बातों में दावों में मुझे बड़ा इंट्रेस्टिंग ये पॉइंट लग रहा है और शायद हम लोग ऐसे पहले आदमी है जो डिसकस कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री महारास्टा में कौन बनेगा मैं अभी उसको हम बाकादा मारास्टा पर दिखाएंगे पूरा इसमें बहुत बड़ा नहीं लेकिन कोई बहुत इसको दर्शकों को समझाते हैं आपके जरिये कि इसके पीछे की बड़ी वज़े आप क्या मानते हैं अगर यही आकले अगर नतीजों में कन्वर्ट हो जाते हैं तो जो यह ओपनियन पॉल दिखा रहे हैं जी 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 देखे इसके मैं आपको दो चीज़े बताता हूँ जो आप पाना चाहते हो उसके रेश्यों में मगर मैं आपसे कहूं कि तीन बड़ी वज़े हैं बीजे पी की दुबारा सब्सक्ता मेरी विसला आपके तरफ आपके तरफ आप तीन नहीं है घरमिर जी अगर नहीं है अगर नहीं है हमें एक आकड़ा पेश कर रहे हैं वह आकड़े में बार-बार कहरा हूं कि नतीजे नहीं है हमारा यह आकड़ा है और इस आकड़े की बन्याद पर नतीज़े कर वड़े जाते हैं दर्शक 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 देख रहे हैं जरा वो समझना चाहते हैं मैं आपसे तिन बड़ी वज़े जानना चाहता हूं चुकि आपने चुनाव को बहुत नस्दिक से देखा नहीं देखे पहला आप उसको क्रेड़े करिये इस्टेटिक दूसरा टेक्टिकल करिये और तीस इस्ट्रा टेक्निकल जितनी पार्टियां यहां बैठी हैं सब लोग मांते हैं ना कि इस्टेट्जी बनाने में आज की डेट में और पास की इस्पीरियंस को देखके बीजेपी का कोई तोड़ नहीं है इस्टेट्जी बना ली चलिए बहुत अच्छी इस्टेट्जी नहीं है इनकी यह चुनाव और जितने के लिए जो चुनावी घंडिती बनाएंगे और पास्टेट्जी नहीं है अरे सर सुनिये तो जबाद मैं कहरूं सर आप ने इस इस्प्रेट्जी क्यों नहीं बनाएंगे आप स्टा परिवर्चल की बात करते ना सर धर्मिर जी इस्टार पर है अप ती सारी बात मान लेता हूं प्रदान बंत्री ने वादर किये थे उसमें कौन से वादर पूरे किये बड़ी शान्ती से पूछना चाहता हूं बड़ी शालीनता किसा ये आर नाइन टीवी क्या बहुजन समाजवादी पार्टी के बैंजी के कमरे में चलता है गया ये बाई साम इतनी जबर जास त्रैली क कर रहे हैं तो सरकारी पैसे को दूपियों करके बहुत ना जवाब रही है देश के पैसे के बहुत ना जवाब रही है तो साथ तर बैस नहीं पाईगी बहुत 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 जबर जादा है तीसरा टेकनिकल टेकनिकल में आप देखे यही लोग बोलते हैं कितनी बड़ी इनकी शोशल मीडिया की टीम है ये वो मीडिया वगरे हां पार्तिय सेना भी मोदी सेना है इन्हीं की हसाब हो आप उताब दीजे क्यों चुनाव की चुनाव की चुनाव की चुनाव की मैं तो कहता हूँ अप जिए ने पहले ही शुब कामना आप तब लोगों पॉदी थी आरुंतर बाटि जी टीके सर धर्विश्य आप जीत रहे हैं तो आप जब नेताओं ने अपने अपने मतों का प्रियोग किया और उसके बात में कैसी तस्विरे रही लेकिन जो पोल्स हुआ जो मत का प्रियोग हुआ जनता ने अपने मत का प्रियोग किया उसके बात में चुनाओं आयो की तरफ से जो प्रेस कॉन्फियंस की गई उसमें क्य कहा गा, आई एक बर सुन लेते हैं उसके पाद 2019 was 70.35 and tentative figure as at 6% is 65% in the assembly consequences for which the poll has gone today. It will be definitely going upward because the polling is going on. जब तक 24 तारीकों प्रणाम का रिजल्ट नहीं आ जाता अरुंतर पाटे जी जब बार पही ऐसा है कि अभी मिस्टरा जी ने बहुत अच्छी बात कि कि practical तोर पे strategy बनती है वही चीज़ मैं बोलाओ कि क्या practical जनता को नहीं दिखता आप जनता को समझदार समझते हैं या नहीं समझते हैं अगर जनता समझदार तो रोजर किसान इसनी दोर जचगार के मुद्ड़ के उख दे रही है बहुत जनता के मत का रुजहान जनता के मत की पीछे उनक प्रतिश्यत जो आकले आखिर में आये थी हो सकता है उसके बाद में उसमें अपडेट हो गरीब करीब साड़े तेरा प्रतिश्यत बोर्ट प्रतिश्यत उसमें कम हुए हैं ये क्यूं हुआ इसको भी समझेंगे जई हाँ तो अब की बार किसके सरकार मगर खाका जो इस सूखका जो इस वक दिख रहा तसवीर जो धदिले दिख रही है उसमें काफी 70 पिक्टर साफ हो चूकी है कैं दोनों ही राज्यों के अंदर बीजेपी एक बार फिर से सरकार बनाती हुई दिख रही है बना सकती है क्योंकि जो ट्रेंड इस वक्त दिखा रहे हैं दर्शार है क्योंकि हम इस वक्त जिसा कि ब्रेक पे जाने से पहले अपने सही होगी कुल्दी पठाने के जरी हमने आपको परचा भी देख रहे हैं और समझ रहे हैं एक बार मैं फिर से रुख कुल्दी पठाने की तरफ करूँगा कि माराश्ट्रा के जनता ने क्या फासला दिया है हाला कि ये नतीजे नहीं है मैं एक बार फिर से आपको इस बात को दोराओं की ये आकड़े हैं ये रुजहान है जिस बुनियाद पर 24 तारीख को जो नतीजे आएंगे आप इसको परकियेगा और रुख कुल्दी पठाने की तरफ ये शुक्रिया जब्बार ये आपको बताते हैं दरसल एक ट्रेंट दिखाई दे रहा है खासतोर पर 2014 से अगर चलें 2014 में भारतिये जनता पार्टी को 282 सीटे हासल हुई थी और 2019 के लोग सभा चुनाव आते आते भारतिये जनता पार्टी 302 के आंकड़े पर आ गई 30 सीटों का भारतिये जनता पार्टी को इजाफ़ा हुआ अब बात की जाए हर्याना की तो 47 सीटे विधान सभा चुनावों में 2014 में हासल की थी लेकिन 2019 आते आते अब 30 सीटों का जो गैप है या मार्जन वो माना जा रहा है और वैसा ही कुछ महरास में देखने को मिल रहा ह 122 सीटे 2014 के विधान सभा में भारतिये जनता पार्टी ने हासल की थी अब ऐसा हो सकता है कि 140 के 45 सीटे भारतिये जनता पार्टी यानि कि अपने आप में भी भारतिये जनता पार्टी सशक्त हो के सरकार बना सकती है लेकिन मुक्तलिफ चैनलों के आंकले क्या कह रहे हैं वो चलावा अरभारसी वोटर्स 222 का अंकड़ा दे रहा है यानि कि BJP प्लस शिफ सेना 222 के अंकड़े पर 56 कॉंग्रेस को और 10 अदर्स 56 कॉंग्रेस जो है वो 56 कॉंग्रेस प्लस है यानि कि NCP भी उसमें शामिल है ABP नील संग क्या कहता है 204 का अंकड़ा BJP प्लस का 68 का कॉंग्रेस का 68 यानि कि कॉंग्रेस प्लस 16 अदर्स का News 18 का सर्वे कहता है कि 243 सीटे BJP प्लस BJP शिफ सेना दोनों मिलकर यानि कि भारी पहुमत हासल कर सकती है 41 पर कॉंग्रेस 41 प्लस यानि कि 44 कॉंग्रेस प्लस NCP 6 सीटे अदर्स को मिल सकती है टीवी नाइन भारत वर्ष 197 सीटे दे रहा है BJP प्लस को 75 प्लस 75 बीजेपी के अलावा कॉंग्रेस और NCP को 75 सीटे मिल सकती है 16 प्लस को मिल सकती है लेकिन R9 पूल क्या कह रहा है R9 पूल कह रहा है 209 सीटों पर शिव सेना और BJP जीत हासल कर सकते है 63 सीटों पर कॉंग्रेस और NCP और इसके लावा 16 सीटों पर अदर्स यानि कि कुल मिलाकर जो पिछले विधान सभा चुनावों के नतीजे थे वो तो BJP और शिव सेना हासल कर ही जाएंगी उतनी सीटे उन से 15 से 20 सीटे कम से कम फायदा हो सकता है BJP शिव सेना गड़ बंदन को इस वार तो ये आपने एक खाका एक तस्वीर जो कि माराश्ट्रा विधान सभा चुनावों से जुड़े हुए देखी कुल्दी पठानिया ने जैसा कि आपको समझाया बताया कि इस वक्त जो इस्तिती बंती हुए देख रही है उसके मताबिक भारती जनता पार्टी और शिव सेना दोनों का जो अलाइस है वो पूर्ण बहुमत के साथ में माराश्टा के अंदर सरकार बनाने के लिए जा रहा है पहुँच रहा है और ऐसे इस्तिती में कॉंगर्स के अगर बात करें कॉंगर्स गटबंदन यानि के नसे पी और कॉंगर्स के गटबंदन की तो काफी पीछे हैं मगर क्या ये आकड़े 24 तारीख को कुछ बदलेंगे कहने ही सकते लेकिन जो जमीनी रियालिटी है अंदाजे और अनुमान के मताबिख वो फिलहाल भारती जनता पार्टी और शिवसेना माराश्टा के अंदर भी सरकार बनाती भी दिख रहे अब ऐसे में आपसे में इस पर पहली परतकरिया चाहूंगा अरुंतर पाठी जी हमारे साथ सारे खास मेवान जोने में एक बार आप सबी लोगों का शुक्रिय के साथ में स्वागत है ब्रेक से पहले हमने आपको हर्याना का ये पूरा सर्वे दिखाया और इस सर्वे के आधार पर आपने देखा और समझा कि किस तरीके से हर्याना में वहाँ पर एक बार फिर से मनोहरलाल के सरकार वापिस आ रही है सत्ता बचाने में काव्याब होती भी फिलाल देख रही है माराष्ट्रा में भी कुछ वैसे ही इस्तिती देख रही है अरुंदर पाड़ी जी जब बार वाई वही चीज देखे अभी सर्वे तरह तरह के न्यू चैनल लालाग सर्वे दे रहे हैं लेकिन मुझे एक चीज समझ में नहीं आ रही है कि जहां एक और आप देखिए कि पीमसी बैंक घोटाले में जन्ता जो है बहुत ही परेशान है रो रही है तीन लोगों मर चुके अपने आत्मात्या कर लिए उधर रेलवे करमचारी रेलवे प्राइबेट हो रही है तो वो लोग आंदोलन कर रहे है किसान जो है वो लातूर से चल करके उधर विधर्ब से पैरों में छाले पड़ जाते हैं दिल्ली तक कूच कर रही है जब इतने लोग विरोध में है तो भोट दे कॉन रहा है इतना की इतनी सीटें आ रही है कही न कही ये मुझे समझ मैं यार कि भोट दे कॉन रहा है ये कौन सी नहीं जनता आगी क्या भोट दे करके वापस जमीन के अंदर जनता चली जाती है यह वही जनता है जो विरोध भी करती है यह किसका फेलियर है सर यह तो आपकी पार्टी का फेलियर है ना जब जनता विरोध नहीं पारे है तो यह कॉंग्रेस पार्टी का फेलियर हो ना कि जमीनी रियालिटी है क्या जनता का स्यासी नफ्स है क्या जब कोंग्रेस जंता के साथ मैं तो इनको भूट कहां सी मिल रहा है यह कौन लोग हैं जो भूट दे रहा है तो 2019 के चुनाव के पहले भी चुनावी कैंपेंट के दौरान भी यही बाते तो आप हम साथ हमारे साथ में जंता है घंटा जिस जो मित्र जो बोल रहे हैं इनी के तर्क को उलटा कर दीजिए आप सारी चीज़े अच्छी कर रहे हैं मैं मानता हूं आप बहुत अच्छी बाते कर रहे हैं जो एक्शुल चीजे हैं वो कर रहे हो यह जनता जिनके लिए आप काम कर रहे हो वहीं जनता आप क्राउट क्यों नहीं हो रही है तो वहीं सवाल है मेरा कि क्या आप जबाद की जनता जागरुक नहीं है मिस्रा जी यह कोई एसा यूध नहीं है कि हारने वाले जितना है आपको पता है तो जनता उसी को बोड़े लिए तो जनता के लिए काम करेगा मगर एक सबाद काम करेगा जनता आपके साथ में क्यों नहीं आना चाहती है या क्यों नहीं आ रही है इसकी पीछी की वजे क्या है क्यों बीजेपी की तरफ जनता चली जाती है जरा से इसको देखे और ये तो 2019 की लोगसवाद चुनाओं के बाद अब तक आप लोग बैठी पाएं इस पर मंतर करने के लिए तो दरसल मत अदाताओं ने अपने मत का प्रयोग कर लिया जैसा कि परंपरा रहती है इसके बाद में चुनाओं के तरफ से एक प्रिस कॉन्फिन्स की जिसमें बोर्ड प्रिसेंटेज से लेकर के तबाम चीजों के बारे में जानकारी जाती है हम वो बयान आपको सुर्वाएंगे थोड़ी दिर में मगर आप कैसे आप इस बात का जवाब आपको कैसे मिल सकेगा कैसे समझा सकेगी अरुंतर पार्टी जी जब आप लोग अपने ही पार्टी को साथ लेकर के नहीं चल पाते हैं अपनी ही पार्टी का भरोसा न राहूल गांदी जी ने इस्तीफा दिया अपने जिम्मेदारी लेते हुए तो यह हमारी एक जो पार्टी है वो लोक्तांत्रिक पार्टी है वहाँ पर फैसले लिये जाते हैं समुओं के साथ अकेला कोई फैसला नियूरुपम की नाराजगी बेमानी सी थी इसका मत तो वही समझ में नियाता कि जब बार भाई आप सल्मान कुर्सीद और संजय नुरुपम का बात करें तो आप लोग इस मुद्र को कैश कर सके आप संजय नुरुपम की बात आए आप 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 आपने जो जो मुद्र उठाए आप महराश्टा के अंदर आपकी पार्टी बहुत सारे सब मेरे खाल में सबसे ज़्यादा सीटों पर चुनाब लड़ रही है जी धरमविर जी बिलकुल बिलकुल हम सारी सीटों पर चुनाब लड़ रहे हैं जब बार भाई और मैं दुबारा बता दूँ ये 19 के जो बार बार आप जिकर कर रहे हैं ये 19 का चुनाब भी कॉंग्रेस का फेलियर था और ये 14 का चुनाब भी इन्हों ने अपनी नाकामियां जो थी ये इतनी कर गए कि पबलिक ने जो है इन मनुबादियों के हाथ में सत्ता सोब दी और आज सर फेलियर आप सिर्फ कॉंग्रेस के उ बात उठाया था उसके बाद ने वो सारी चीजे बिखर की गई सिर्फ कॉंग्रेस के उपर आप लोग क्यों सारी जिम्मेदारी का ठीक रा फोड़ देते हैं मायवती अपनी अलग लाह पर चलती भी निक रही है दूसरे देता आपने अलग लाह पर चलती का ने दिया उसक लुटने का काम किया है कोई रफेल का घोटाला करता है कोई बैंक का घोटाला करता है कोई दूसरे घोटाले करते है यह देश में बीजेपी और कॉंग्रेस का नूरा कुस्ति का खेल चलता है पर आप तहेंगे तो ताज को रिडियो रहा न जाने कितने क्या क्या चीज़ें पर यहां लोग निकालेंगे ठीक है ठीक है अरुंद बाड़ी जी जबार भाई देखिए हुता क्या है कि किसियानी विल्ली खंबान उच्छे आपके चरित्र को राजिस्तान के जबाई पर पर देखिए हैं लेकिन इनों ने बहुजन समाज के पीट में छुड़ा मानने का काम किया अरे तारे विदायक चुरा लिए गलत किया ये बहुजन समाज पाटी में एक भी महिला बता दीए जो लीडर सिंप्वालिटी की हो बहुजन को मारी मायावती हमारी नेता ही उनके अलावाद को है ही नहीं तो वहीं चाया बर्मा को हम लोगे अगर जरा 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 आकलों पर वापस आ जाते हैं ये जो आकले इस वक्त महरास्टा के हमने दिखा है इस वक्त दोसों के आसपास बीजेपी गटबंदन वहाँ पर पहुचते भी देख रही है और जबकि माक्समम असी के आसपास या कॉंग्रेस प्लस महाँ पर दिख रहा है मैतपुड वजे क्या देवेंदर फ्रनविस ने बहुत अच्छे काम के जनता उनके काम के सराना करते हैं उनके साथ में आरी देखे मैं आपको बताता हूं कि कोई ऐसा देखे चुनाओ जो होता है न और इस्पेसली पॉलिक्स राजनीत बड़ा इमोशनल फैक्टर होते हैं यहां पर वह भी भारत में हम लोग भावना प्रदान वह हैं काम ओम भी एक मामले में पीछे छूट जाता है और बीजेपी और शिवशेना का जो एलाएंस है वह अपने आप में इतना पावरफुल है कि उनके अगेंस्ट में मैं बहुत पहले से बोल रहा हूं कि यह जो विपक्ष का अलाएंस है आप देखिए इनकी अपनी गलतियां कॉंग्रेस के संजय निरूपम ने क्या किया आप यह का रहा है कि मोदे जिक जंता की भाउना ऑन के साथ खेल रहें सर्माय दूस्याइश्ट मैं अले करना तो एंक देखिए अगे सब्सक्राइब निए कर दो रख रहे हो रहे हैं पाकिस्तान जाके समर्थन मांगिए लाहौर में जाके उसी पुए कर रहे हैं पाकिस्तान में जाके बिर्या निकाए कि ना बनाया आप लाहर जाके वोट मांग लिये होते तो जीत गए होते जाईए ना बेजिये किसी ने तक अब बढ़िया मोदी जी क्यों गहे थे वो मरी संकर राइयर जी गहे थे जो बोले था कि हमें वोट दूट दूट है आप बीजेपी कॉंडरेस बीएस पी समझ ये मेरा उससे मतलब नहीं है मेरा मतलब यह हो रहा है क्यों हो रहा है और दूसरी है तो वह समझ के बोलिए कि यहाँ पर सभी पार्टी है एक प्रती के पक्ष में आप जब बोलते हैं ना तो ऐसा प्रतीत होता है कि आप भारती जन तो आप क्या बोलेंगे इमोशन के साथ खेल रहे हैं आप यही काना चाहते हैं अरे सर आप सुनिए एत्रिपाड़ी जीत गई तो क्या आप यही स्टेट्मेंट इलेक्शन कमीशन को देंगे कि वो भास्पा के साथ हो गई अरे इलेक्शन कमीशन का काम स्वागत करेंगे हमारा नहीं जारेंगे अभी भी कर रहे हैं जबकि हम देश की जनता नहीं है एक जिट पोल्स के अलग-अलग मीडिया हाऊसेस के और पोल्स आफ पोल्स के बन्याद पर जो आड़ाइन टीवी का जिस वक्त अपिनियन बन राग उसके बन्याद पर एक ते सामने आपका कोचा है मेरे नहीं दूसरों के उस पर उस पर विश्रेश आ रहाए है ठीक है मगर शिवम त्यागे जी दिल से बताएगा क्या वाकई मैंने ये सवाल एक मिर्श्रा जी से भी किया था कि आपकी महराष्टा के सरकार के कामकाज की बन्याद पर ही ये वोट आ रहे हैं तो फिर वहां के स्थितियों में बदलाव क्यों नहीं दिखा बड़े स्थर पर किसानों से मतालिक हो या दूसरे तमाम जो बड़े-बड़ इतना बड़ा है वो चेहरा इतना बड़ा है इतना बड़ा है अब सुनेंगे नहीं देंगे तो वह एक चेहरा है इसमें कोई दो राए नहीं है स्टेट कोई भी हो, केंदर में हो, सांसद के लिए कोई हो, विधायक के लिए कोई हो, मुख्या मंतरी के लिए कोई हो इस देश के प्रधान मंतरी की अपनी एक छवी है जो उन्होंने बनाई है महनत करके जनता के बीच में जनता के कामों को उठा कर अब आ जाते हैं प्रदेश में देखे प्रदेश की जनता या आज इस पूरे देश की जनता मूर्क नहीं है अगर 303 सीटे आई हैं तो जनता ने वोट दिया है साहब अगर महरास्ट्रा में और हर्याना में आप इतना अच्छा पोल्स और पोल्स दिखा रहे हैं तो जाहिर बात है कहने वाले कहेंगे EVM में परिशानी हैं कहने वाले कहेंगे मनुवादी कहने वाले आपको भी कहेंगे मीडिया भी की हुई है कहने वाले कहेंगे सारा सिस्टम भी का हुआ है हो ना हो चुनावा है उगको भी कह देंगे भी का हुआ है कि अगर सरकार ने काम नहीं किया होता तो इतना बड़ा mandate नहीं मिलता जिस mandate की तरफ हम अग्रसर हैं और दूसरा विपक्ष की खामोशी जरूर एक मुद्दा है विपक्ष का ना कुछ करपाना जरूर एक मुद्दा है और वो कहते हैं मेरे मित्र ने अभी कहा कि हम हार पे 2019 की analysis किया देखिए इनका शुरुवात कहां से हुई इंदरा जी जब तक इस देश में प्रधानमंतरी रही कभी किसी ने इन पर परिवारबाद कारोप नहीं लगाया क्योंकि इस पूरे देश ने देखा कि इंदरा जी सत्ता तक कितनी मेहनत और कैसे पहुँची उसके बाद जब राजीव जी आए इस देश में परिवारबाद की शुरुवात और उसके चार्जस कॉंग्रिस पर तब लगने शुरू हुए उसके बाद फिर आपने देखा स्रिमती सोनिया गांधी जी आई फिर उसके बाद राहुल गांधी जी आई आलम ये हो गया कि 1998 के बाद इनके पास एक रास्टर द्यक्ष नहीं है और यही हल BSP का है और पीछे से उनको समर्थन देखे बैठे हैं और पीछे से उनको समर्थन देते हैं अरे बही जंता आपका चार्ज चरिंत तेहरा और गोरा मापनेंट देख लिया मैं क्या कहता हूं आपका 4 चरिंत 13 जंता ने देख लिया आगे भी देखती रहेगी और एक तरह कहते हो कॉंग्रेद भूरी हैं दूसरी दरो समर्थन देते हो तीक तरह चाहकर समाद वाली पार्टी को फेक देते हो हाती पेसे उतार के अच्छा देश हित में सरकार काम कर रही है तब इस देश की जंटा नहीं बड़ा मेंडेक दिया है दरमवीर जी मैंने तो आप में आज बहुजन समाजवादी पार्टी का नहीं राष्ट रद्यक्ष देख लिया मैं तो खुश हूँ आपके लिए परसली आप भाई है मेरे लेकिन बात करिए ना अनन्द जी से एक बर ये क्या है परिवार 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 देवाब ये ग गलत करने वादे को जवाब देगी और अगर भार्टी कुछ गर्णी करेंगा ठीक करेंगे आज दो करोड़े रुपे के प्रहता चार पिज़ने को जवर्मवीर और जी प्रहता है नहीं रूटेल जी परिए नहीं है घर्मवेर जी अगर्दी नहीं है जोटेल रहूज है हम लोग इस कारण जी धर्मेर जी धर्म वेरजी हम लोग पर में चाहँ आपसपना चाहरा हो कि यह आकड़े हैं मैं धर्म जी दो strate के लिए बोल नूँ कि ये 24 तारीक Noti Just Sar stone can हमारी बुन्याद पर जो सर्वे की बुन्याद पर आकड़े आया हम उसको बता रहें मगर क्या अगर यही आकड़े नतीजी में साबित हो गए तो क्या है कि मिश्रा जी एक आई ओपनर साबित हो पाएंगे विपक्षी पार्टियों के लिए क्योंकि 2019 का लोगसाबा चुना हो तो शायद आई ओपनर साबित नहीं हो पाया देखे मैं आपको बताओं आई ओपनर अगर साबित होना था तो इसके पहले भी बहुत सारे ऐसे रिजल्ट आये थे जब आदमी आँख खोलना चाहे ना सवाल ये है प्राब्लम दो ही है या तो आप आँख खोलना नहीं चाहते हो या आपकी जो इस्टेटिजिक टीम है वो आप पूरे पूरे पॉलिटिकल इन्वारेन्मेंट को समझ ही नहीं पा रहे हो हाँ उसके पीछे भी मैं बोल चुका हूँ भारत और इंडिया में फर्क है आप इंडियन पॉलिटिक्स को समझ रहे हो पूरी जनरेशन तो खतम हो गई उनकी मृत्ति हो गई नने जनरेशन आया है आप नहीं लीडरिशीप स्टाइल आपका राइवल आया है पहले कोई और होता था आ अटल व्यारी वाजपई की लीडरिशीप इस्टाइल कुछ और होती थी मोदी जी की leadership style कुछ और है तो इन सारे changes को आपको समझना पड़ेगा micro और macro level पे जितने भी forces है, dynamics है, parameters है हर चीज को समझ ये सर तभी जाके आप कर पाएंगे और ऐसे में अरुन्त रिपाठी जी बहुत शालिंता के साथ में अगर सच बात होगी तो आप accept कीजिएगा बेबाकी से बात रखेगा क्या आपको नहीं लगता कि वाकिए बीजेपी के पास में पन्ना परमुख जैसा concept अगर बीजेपी ला सकती है एक एक पन्ने पे जितनी voters है तो सोचे कि management, micro management उनका कितना strong है आपका संगठन खतम है तो क्या बिना हत्यार के आप जंग जीत पाएंगे जबार भई वही चीज़ मैं आपसे शुरू से बोल रहा हूँ कि जब पन्ना परमुख है इनका block अध्यक्ष है जिला अध्यक्ष है, प्रदेश अध्यक्ष है तो क्या वो जरूरी है कि मोदी जी आके प्रचार करें कहां जाता पन्ना परमुखिन का कैसे प्रचार करते है सब फेल हो गए जब मोदी जी को ही प्रचार करना है तो पन्ना प्रमुख कर बलाक अध्यक्ष जिला देख अपनी पार्टी के लिए पार्टी आला कमान क्यों नहीं करेंगी। यह चीज यह लेयर तयार किया जा रहा है चिक यह लेयर तयार छिखे यही परिशानिय temas के लिए कि नहीं कि Πास बेखिये ऑजेsemb शकीन के करता बहुता है ओप और चैंड में चाल्यव मूझा सकते हैं यह कुछ भी कहेंगे लेकिन वाकई परिशानी है आप कितना भी कहिए इनकों के प्रमापन्ना प्रमुक से लेके ब्लॉक अद्धेश से लेके हर जगा है नहीं मानेंगे इस बात को मैं सिर्फित्रा कहना चाहता हूँ लास्ट में कुरुक्षेत्र वो जगा है जहां पर अधर्म का नाश हुआ था धर्म की विज़े हुई थी 2019 में वो रथ निकल चुका है हरियाना में जाके अधर्म का नाश होने वाला है यह मोदी अमिशाय की जोड़ी की जीत है या मुखमंतरियों की कामकाश की जीत है उसका बहुत बड़ा हिस्ता है मैं कहता हूँ वो इस पार्टी का चेहरा है इस देश का भी चेहरा है और एक एक कारेकरता की जीत है यह एक पन्ना परमोग ब्लॉक परमोग हर किसी की जीत ह सब्सक्राइब कर देखिए जब बार भाई ये बीजेपी जो कंटीनुई एक इवेंट एपिसोड प्रसुत कर रही है ना जैस चियल कर लाती है डांस करती है चली जाती है और पबलिक थोड़ी देर के लिए दिख प्रमित हो जाती है तो इनका इवेंट का जो काम है वो पबलिक देख रही है इनकी इवेंट मेंगे और ये इवेंट मैनेजमेंट खतम हो चुका है पबलिक इनको हराने बाली बैटिया है आप 24 तारिक तक इंतियार करिए ठीक है रहेंगे पक्ष या बिपक्ष किसी के लिए भी मुझे लगता है एक बहुत बहुत ज़्यादा आई ओपनिंग होगा और इसके बाद पक्ष या बिपक्ष पता चल जाएगा कि कौन सी चीजे यहां पर हाइलाइट होती है वोटरों को इंफ्लूएंस कर सकती है कौन सी नह ऐसे लगाता है आप सबी लोगों को अपने पैनलिस्ट के जरिये अलग-अलग पहले ओपर समझाने के कोशिश कर रहे थे बहुत शुक्रिया शुमत्यागे जी अरुनति पार्ठे जी और विपिन शर्मा जी एक मिश्रा जी और सब लोग आप लोग आये और आप लोगों अपने महत्वड नजरिये के जरिये जरता तक पहुचाने के समझाने के कोशिश की कि इस चुनाओ के माइने क्या थे इस चुनाओ में जमीनी अस्तर पर पार्ठियों के रणिती किस तरीके से एक्जेक्यूट की गई मगर एक बात जो एक मिश्रा जी ने कही वो बिलकुल स करता है कि इस चुनाओ के नतीजे के बाद में आई ओपनर के तौर पर अगर बीजेपी फिर से कंटिन्यू करती है अपने अपने अपनी गाव्मेंट को तो उसको तो शायद स्ट्राटिजी बदलने के जरुवत ना पड़े मगर दूसरी पार्टियों को अपनी स्ट्राट स्ट्राटिजीन